आइए गुड मोर्निंग तो आइए प्रिटेस्ट एकसे एक्वेश्टे सो इसके पर इसके कुछ यहां पर कनेक्ट हो जाइए और यह आगे का चेप्टर कंटिूनी कर रहे हैं चेप्टर प्रक्टेस्टर वहां पर उसके वह नहीं है राइट कैसे एक्जांपल सौल करते हैं ऐसे कुछ नए एडवांस लेवल के एक्जांपल में आज सौल करूंगा आपके सामने तो प्लीज उसको में ध्यान में रखें देखो कोई भी एक्जांपल हम इसको क्यों कि नहीं करेंगे तो कैसे क्वेस्चन आएगा पहले ताप फ्लीक दिजिए कि एक्स प्लस वन एक्स प्लस वन अपॉन एक्स माइनस वन माइनस एक्स प्लस वन सौरी हो जाएगा x-1 okay x-1 then it is x plus 1 is equal to 5 divided 6 condition is given that x is not equal to 1 or x is not equal to minus 1 find the root by the factorization method तो उसके roots find करने है उसका जो भी दो roots है वो find करने है factorization method से ओके तो चलो ऐसे question में क्या करें तो yesterday we have already talk कि हमको कहां जाना है तो उसके standard form में चले जाएए तो first try to get the standard format चलो उसका simplify कर रहा है यहां पर simplification में क्या होगा देखो यहां पर x-1 है और यहां पर x-1 है दोनों अलग-अलग है x-1 और x-1 अलग-अलग है उनका HCM वही होगा अलग-अलग है तो अलग-अलग ही होगा x-1 और x-1 दोनों ले लिया यहां पर x-1 है तो cross multiplication कर दीजिए तो वह हो जाएगा x-1 whole square यहां पर माइनस हो जाएगा x-1 whole square is it okay is equal to क्या था तो is equal to था 5 divided 6 घ्यान से समझ एक step important है ओके x-1 whole square गया होता है तो bracket में लिख रहा हूँ अभी x-1 whole square हो रहा है x-2 plus 2x-1 minus करूंगा इसको भी bracket में लिख रहा हूँ x-2x-1 सिर्फ माइनस और plus का ही फर्क था यहां पर नीचे क्या हो गया तो नीचे जो x-1 and x-1 था तो हमको पता है कि x-1 x-1 देखो मैं क्या यह identity यूज़ कर रहा हूँ यहां पर a plus b whole square equal to क्या हो गया तो a square plus 2ab plus b square अगर बीच में यहां पर minus है तो यहां पर क्या कर दूँगा सिर्फ minus दूसरी identity कौन सी है a plus b and a minus b वाली a plus b a minus b क्या हो जाएगा a square minus b square तो नीचे हम लिख देंगे यहां पर x-1 x-1 is equal to क्या हो जाएगा 5 divided 6 clear यहां तक चला उपर का simplification कर लेते हैं आकेट को अब open कर रहा हो x square plus 2x plus 1 minus x square plus 2x minus 1 और नीचे division में क्या होगा तो x square minus 1 is equal to 5 divided 6 clear okay x square plus x square minus x square cancel plus 1 minus 1 cancel 2x plus 2x 2x plus 2x कितना हुआ 4x divide it is x square minus 1 equal to 5 divided 6 we are going towards for getting standard form of ax square plus bx plus c फिर से multiply गरे देखो कैसे multiply होगा 6x का 4x के साथ multiple होगा 24x हो जाएगा 5 का x square minus 1 के साथ multiple होगा like this directly आप ऐसे मतलिक देना 5 x square minus 1 ये गलत है 5 का multiplication हो रहा है x square minus 1 के साथ तो 5 into x square हो जाएगा आपका 5 x square and 5 1 is a 5 तो लिखना पड़ेगा वहाँ पे तो क्या हो गए यहाँ पे फिर से देखिए आप ये हो गए आपका 24x ये 5 x square minus क्या हुआ 5 चलो फिर से दोनों की side change कर लेता हूँ 5 x square minus 5 equal to 24x then आगे बढ़ते हैं वहाँ पे 5 x square minus 24x minus 5 equal to 0 चलो यहाँ तक समझ में आ जाना चाहिए सब को clear एक बार फिर से देख लेते हैं simplification कैसे simplify किया x plus 1 x minus 1 x plus 1 था दोनों का यहाँ पे LCM लिए हैं यहाँ पे यह दोनों का cross multiplication किया फिर से देख लेजिए यह cross multiplication किया तो x plus 1 x plus 1 2 times आ गया देखिए एक x plus 1 था और दूसरा x plus 1 multiplication में आया तो 2 हो गए यहाँ पे तो हो गए है वो x plus 1 whole square और ऐसे हुँ आपका x minus 1 फिर हमने यह identities यूज़ की अब आगे क्या करना है factorization method से करना है तो यहाँ पे तो यह solveable रहेगा आपके लिए 5 x square 24 तो 5 5 is a 25 तो क्या होगा यहाँ पे देखिए 5 x square 25 x plus क्या हो जाएगा x minus 5 equal to 0 तो क्योंकि 5 5 is a 25 बदेखिए 5 और यह 5 25 होगा तो फिर क्या होगा यह तो 5 x तो 5 x को common निकालता हूँ तो हो गया x minus 5 यहाँ से plus 1 x minus 5 बार बार repeat कर रहा हूँ कि x minus 5 वाला जो bracket है उसको आप common में equal रखिए वहाँ पे ओके तो फिर आगे क्या हो जाएगा तो x minus 5 and 5 x plus 1 equal to 0 मेरे हिसाब से आपको preparation कुछ SSM से start करनी होगी ओके x minus 5 equal to 0 and 5 x plus 1 equal to 0 okay x minus 5 equal to 0 है तो x equal to क्या हो जाएगा तो x equal to 5 5 x equal to होगा minus 1 और x equal to क्या हो जाएगा minus 1 upon 5 so these are two zeros of the given equations okay so 5 and minus 1 upon 5 1 you can take it as alpha alpha equal to 5 and you can write beta equal to minus 1 upon 5 okay so these are your two solution or roots of this okay question क्या था और उसको solution कैसे किया यह ध्यान में रखे question कुछ इस तब प्रकार था clear चलो और एक सम मैं solve करूंगा फिर आपको कुछ solve करने के लिए भी मैं दूंगा तो ऐसे questions में खास ध्यान में रखे चलो next sum ध्यान से देखते रहे और समझते रहे उसको second simplify आपका एकदम strong होना चाहिए 1 upon x-3 1 upon x-3 minus 1 upon x plus 5 equal to 1 upon 6 condition condition में क्यों समझना है देखो x is not equal to 3 and x is not equal to minus 5 यह condition है ध्यान में रखने जैसी है क्योंकि x 3 नहीं होगा जब x यहां पे 3 हो जाएक तो 3 minus 3 0 होगा तो ऐसा था कुछ होगा नहीं चलो एलसी हम लेके start कर देख गोइंग टूँवर्स standard form x-3 x-5 तो नीचे वाले देखो कुछ इस प्रकार सिखिए आप a upon b और minus यहां पे c upon d यह general form लिख रहा हो तो पहले b और d का multiplication कर लिजिए अलग-अलएक तो b into d b d हो गया फिर a और d का multiplication कीजिए a into d हुआ plus है तो plus minus है तो minus फिर b और c का multiplication कीजिए वो b c हो गया तो कुछ इस प्रकार आपको उसका simplify करना है तो नीचे देखो x plus 1 x plus 5 यहां पे multiply हुआ तो x plus 5 लिखा minus minus तो था और bracket में लिख रहा हूँ x minus 5 नीचे क्या है इनके नीचे तो दो टम multiply हुए x minus 3 और x plus 5 जिसकी मैं आगे discussion कर चुका हूँ देखिए x minus 3 and x plus 5 is equal to क्या होगा तो दोनों xx वाल है तो x और यह x हो गया x square plus 5 and minus 3 तो यह हूँ आपका plus 2x minus 3 plus 5 यह हूँ आपका minus 15 direct लिख सकते हैं आप without wasting any time तो exam में भी आपको बहुत helpful रहेगा यह उपर का simplification क्या हो जाएगा तो x plus 5 minus plus minus x and minus minus plus 3 बहुत सारे students यहाँ पर गलती करते हैं कुशिस प्रकर देखिए minus x minus 3 लिखते हैं जल्द बाजी में ऐसा है नहीं लिखना है आपको minus x plus 3 लिखना है तो minus x plus 3 लिखा फिर नीचे क्या लिखा तो नीचे जो यह मिला था हमको अभी simplify किया वो क्या था वो तो वो था आपका x square plus 2x minus 15 था is equal to 1 upon 6 हुआ यहां तक कोई doubt नहीं होना चाहिए देखो x और x यहां पर plus minus cancel हो गए opposite numbers है इसलिए देखो वो भी आपका doubt क्लियर कर लेता हूँ opposite numbers है opposite number का जब आप addition करोगे तो opposite number का addition always 0 होगा और 0 को addition में mention करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि 0 identity element है addition के लिए चलो 5 plus 3 कितना हुआ तो 5 plus 3 हुआ आपका 8 नीचे क्या बचा तो नीचे हुआ आपका x square plus 2x minus 15 यहां पर हो जाएगा 1 upon 6 समझ में आ रहा है चलो multiplication करता है यहां पर 8 का सीधा multiplication यह भी आप 8 का सीधा multiplication करें 6 के साथ 8 6 आ 48 और 1 का multiplication होगा तो कुछ नहीं फरक होगा 2x plus 15 स्वारी plus 15 नहीं है minus 15 नहीं प्लस मैनस में खास दियान रखिए चलो आगे बढ़ते हैं ओके चलो दोनों side change कर लेता हूं मैं अभी तो x square plus 2x minus 15 is equal to यहां पर कर लेता हूं 48 ओके तो x square plus 2x minus 15 minus 48 equal to 0 क्या होगा फिर simple सा equation मिलेगा 2x minus 63 equal to 0 देखिए question क्या था और इसका equation क्या मिला x square plus 2x minus 63 मिला 63 के कौन से factor होगे 9 7 जा 63 9 into 7 63 लेकि 9 minus 7 करोगे तो क्या जाएगा तो 2 आएगा यहां पर मैं लिख देता हूं आपका equations x square plus 9x minus 7x minus 63 equal to 0 फिर यह दोनों और यह दोनों उसमें से common निकाल ला है तो first हो जाएगा आपका x तो x plus 9 हुआ फिर minus 7 common निकाला तो x plus 9 होगा डियान में रखिए minus 9 नहीं plus 9 क्रोश शेक कर सकते हो आप यह minus और यह plus तो क्या हो गया minus तो एक bracket मिला आपको वो bracket मिला आपका x plus 9 दूसरा bracket मिला x minus 7 equal to 0 ओके x equal to क्या मिलेगा तो x plus 9 equal to 0 मिलेगा and x minus 7 equal to be 0 तो एक आपका root मिला यहाँ पे alpha बोल सकते हो उसको minus 9 दूसरा beta बोल सकते हो उसको plus 7 तो these are two zeros for the given equations x equal to minus 9 x equal to 7 these are the quality sums that you have to solve it to clear out your concept first बुक में 3-4 example है उससे काम नहीं चलेगा ऐसे ऐसे question solve करिए जिससे board का paper में कुछ भी अगर change होता है तो you can tackle with it चलो आगे बढ़ते हैं I hope कि idea clear हो गया होगा और आपको समझ में भी आ गया होगा कि कैसे उसको solve करे कुछ question में आपको बाद में उसके assignment प्रोवाइड करूँगा इसमें से आप solve कर सकते हो अगर किसी को assignment solve करने है या 10 के यह lecture series में हमारे साथ participate होना है join होना है so you can message me on this number I will add you in that group okay so you can take part in this group चलो next बढ़ते आगे next question x-1 upon x third number का question है last question then we will move on another concept x-1 upon x x-1 upon x equal to 45 upon 14 okay now see x सिर्फ वही आप द्यान में रखिए चलो generalized form में लिखता हूँ a b upon c okay so a और c का multiplication हुआ तो यह हो गए a c b upon c देखो c b के साथ कुछ नहीं होगा क्योंकि अल्रेडी c था है यहाँ पे तो x x क्या हो गए x square minus 1 निचे क्या हुआ x equal to 45 upon 14 ओके यहां तक चलो आगे बढ़ते 14 का multiplication होगा x square minus 1 के साथ cross multiplication 14 का multiplication हुआ x square minus 1 के साथ and 45 का multiplication हुआ x के साथ that is 45 x चलो यह हुआ 14 x square minus 14 equal to 45 x थोड़े से bigger digit मिल गए यहां पे ओके चलो फिर आगे बढ़ते हैं यहां पे 14 x square minus 45 x minus 14 equal to 0 अब समझ यह कि 14 and 14 यह यहां पे c देखो यहां पे आपको explain कर आओ पूरा यहां पे 14 x square minus 45 x minus 14 equal to 0 समझ यह यहां पे a और यह c दोनों का multiplication हुआ that means 14 x 14 हुआ that is 196 is it okay now we have to factorize 196 to get 45 after doing subtraction तो 196 के ऐसे concept factors है जिससे आपको मिल जाए देखो initial level में आपको क्या करना पड़ेगा कि 196 को आपको break करना पड़ेगा तो आप break करो चलो 2 से break करता 2 into 98 यह कोई काम का नहीं है फिर 98 को break कर आओ 2 into 49 यहां से हमारा काम हो गया यह 49 into 4 होता है 196 and वो ही 49 minus 4 होता है 45 so we will go with this 49 and 4 is it okay आप जैसे break करोगे ना break करो और break करने के बाद उसका group बनाओ कौनसा group आपकी condition को satisfy कर रहा है वो आपका answer होगा I think idea is very clear with it okay 14x square 14x square minus 49x plus 4x minus 14 equal to 0 समझे यहां पे तो 14x square और 49x square 14x square minus 14 यह तो 8 standard वाली बात हो गई ना यह 8 standard में आता था तो 7 7x common निकाला 7 2 जा 14 7 7 जा 49 तो कुछ ऐसे factors मिलेंगे उसके तो यहां पे लिख देता हूँ मैं जो factors मिला वो 7x यहां पे हुआ 2x minus 7 यह 2x minus 7 तो आपको maintain ही करना as it is 2x तो यहां पे लिख देता हूँ plus 2 equal to क्या हो गए 0 तो एक bracket मिला हमको 2x minus 7 दूसरा bracket मिला 7x plus 2 equal to 0 चलो 2x minus 1 2x minus 7 equal to हो जाएगा 0 and 7x plus 2 equal to क्या हो जाएगा 0 तो 2x minus 1 equal to 0 हुआ 2x minus 7 equal to 0 2x equal to 7 x equal to 7 divided 2 that is your answer of first root then it is 7x plus 2 equal to 0 x equal to minus 2 divided 7 x equal to minus 2 divided 7 this is your answer I hope कि यह 3 जो मैंने example solve किये वो अलग थे method same थे लेकिन simplify करना था और बाद में question पर आना था आपको समझ में आ गया होगा आप एक question अपने आप try कर सकते हो बाद में आपको assignment provide की जाएगी यहां से तो एक question आप try कर सकते हो question लिख देता हूँ में यहां पे कि x square minus 1 और नीचे है x square plus 1 is equal to 7 upon 9 very easy question okay now you can go with this type of questions you can solve it okay और एक questions है जो factorization method के base पे ही है तो question कुछ इस तरीके से आता है चलो लिख देता है question को खास द्यान में रखिये ऐसे questions एक्जाम में आ सकते हैं मैं double star करा हूँ that means it is important 6 2x plus 1 whole square minus 2x plus 1 minus 5 equal to 0 very important questions देखिये अब यहां पे simplify मत कीजिये देखो 2x plus 1 2x plus जैसे जैसे अलग-अलग type के question solve करोगे तो ही पता चलेगा and mind well these are quality questions these questions are not included in your textbook okay so please go with such kind of questions 2x plus 1 तो मैं यहां पे कुछ लिख देता हूँ कि दो बार 2x plus 1 क्यूंकि आप इसको कैसे समझ सकते हो देखो कुछ मैं तो कुछ इस तर देख रहा हूँ उसको minus x minus 5 जो x square था जो x था तो x की जगह replace किया गया है 2x plus 1 को यहां पे भी वह ही हुआ तो मैं ऐसे लिख रहा हूँ कि suppose guess that मैं यहां पे कुछ guessing कर रहा हूँ कि 2x plus 1 जो है ना 2x plus 1 is equal to k k लिख देता हूँ कि 2x plus 1 equal to kya है k तो जहां पे 2x plus 1 था तो यहां पे k square हो जाएगा minus k minus 5 equal to 0 तो जो हम x में काम कर रहे तो नहीं यहां पे करना है तो 6पाइजा 30 हुआ यहां पे क्या लिख देंगे 6x square minus 6k बराबर plus 5k minus 5 equal to 0 समझ में आ रहा है very important questions 6k square minus 6k plus 5 चलो first में common क्या होगा तो 6k common होगा it is k minus 1 plus 5 common हो गया it is k minus 1 equal to 0 क्या मिला first bracket में k minus 1 equal to 0 चलो पहले दो factors लिखने पड़ेंगे यहां पे step को हम यहां पे delete कर रहे है okay k minus 1 na k minus 1 and that is 6x plus 5 equal to 6x कहां से आया 6k होगा ना okay फिर से लिख रहे है उसको 6k plus 5 equal to 0 चलो आगे देखते है k minus 1 समझना दियान से k minus 1 k minus 1 equal to 0 6k plus 5 equal to 0 okay k equal to 1 we are going to find हमको value find करनी है x के वो यहां पे खास दियान में रखना x की value find करनी है यहां पे 6k equal to हो जाएगा minus 5 k equal to हुआ minus 5 upon 6 k equal to k हुआ minus 5 upon 6 अब देखिए k तो था ही ने पूरे equation में k कहा था equation में देखलो फिर से equation देखो यहां पे आपको कहीं पर भी k दिख रहा है यहां पे तो कहीं पर भी k हाई नहीं कौन सा variable है यहां पे x तो value किसकी find करोगे आप x की तो guessing क्या गया था हमने 2x plus 1 equal to k k तो k तो जो था उसकी जगह हमने लिखा 2x plus 1 तो यहां पे k था उसकी जगह लिख देता हूँ 2x plus 1 equal to 1 so 2x equal to क्या हो गया 0 x equal to क्या हुआ 0 तो एक तो मिल गया 0 फिर यहां पे वही approach k k तो k की जगह क्या लिख दा फिर से 2x plus 1 minus 5 upon 6 तो यह क्या हो जाएगा तो 2x plus 1 है ना तो 2x equal to minus 5 divided 6 minus 1 so 2x equal to minus 11 divided 6 हुआ तो x equal to हो जाएगा minus 11 upon 12 तो minus 11 upon 12 is your answer एसे sum आप solve कर सकते हो यहां पे तभी आपको idea बनेगा आप एक question में आपको दे रहा हूँ 3 2x plus 1 whole square plus 3 and यहां पे लिख देता हूँ मैं minus 10 2x plus 1 तो यह question आप solve कर सकते हो इस question को solve किजे वह ही आपको answer मिलेगा is equal to 0 ओके चलो यह बात हो गई factorization method की अब move on होना है दूसरे concept पे जो important concept है exam में कई बार आता है questions तो ऐसे questions solve करना है यहां पे तो चलो completing square method completing square method का आज कुछ basic करवाँगा जो हमने standard 8 में पढ़ा था completing square method completing square देखे समझे आप completing square that means PST की बात करने वाले हम PST means what perfect square trinomial PST means perfect square trinomial तो perfect square trinomial की बात करने है यहां पे तो perfect square trinomial की होता है तो देखे यह हुआ AX square plus BX plus C नहीं हम perfect square trinomial की इसको बोलेंगे तो A square plus 2AB plus B square और A square minus 2AB plus B square को हम बोलेंगे perfect square trinomial क्योंकि जहां पे होता है एक first term की जो positive होता है N square होता है positive N square होता है दूसरा एक middle term होता है जिसकी एक definition है यह formula है plus or minus 2 under root first term and under root last term यह होता है दूसरा एक last term होता है जिसका वह भी positive होता है और square होता है clear तो यह हुआ perfect square trinomial की कुछ definition कुछ basics जो हमको सिखना था PST के बारे में ध्यान से समझे यह 4 marks में आता है बड़ावत 3 या 4 marks में इंक्लूड औरता है यह सम तो खास ध्यान में रखे completing square method जा रहे है कौन सी method अगले वाले में देखी जो factorization method यहां पे completing square method कर दी है जिसमें हम include करेंगे PST को PST क्या हो गया तो perfect square trinomial होगा perfect square trinomial मतलब a square plus 2ab plus b square and a square minus 2ab plus b square वाला होगा जहां पे first term middle term देखे पहले वाला first term दूसरा middle में आता है middle term तिसरा last term तो यह 3 term होता है first term and last term क्या होता है तो first term होता है वो always positive and square होता है last term भी positive and square होता है middle term plus or minus 2 हो सकता है according plus or minus 2 under root first term into last term तो ये last term की formula क्या होई तो ये होई middle term whole square into 4 into first term ऐसे ही first term की formula हो जाती है middle term whole square divide 4 into last term ये दो formula हम standard 8 में सीख चुके है कुछ example देख लेते हैं first term और ये PhD के तो suppose हम लिख रहे हैं यहाँ पे x square plus 10x plus 25 तो ये PhD हुआ कैसे देखो ये positive and square है ये भी positive and square है तो ये first and last के हिसाब से ये हुआ आपका middle term तो ऐसे ही ऐसे ही आपको देखना है कि first and middle के हिसाब से आपका last term भी होना चाहिए तो हमको 10 standard में कहां पर focus करना है तो आपको 10 standard में सिर्फ और सिर्फ last term पर focus करना है उसे term पर? last term में last term गलत होगा last term को हम modify करके right जो right last term होगा उसको include करके हम आगे बढ़ेंगे दूसरा एक और चीज आपको एक factors जैन में रखना है और वो factors है आपका a square minus b square equal to a plus b and a minus b यह सबको आता है तो उसका थोड़ा advanced level में आप pst के साथ इसको कैसे include करोगे? तो आपको इस तरह याद किजिए कि a square plus 2ab plus b square minus c square देखो ऐसे कुछ करना है आपको तो a square plus 2ab plus b square गया हुआ तो यह हो गए आपका a plus b whole square हुआ और यह हो गए आपका c का square standard rate में सीख चुके आप तो a plus b plus c and a plus b minus c कैसे? देखो इसको detail में explain करता हूँ a plus b तो एक बार a plus b दूसरी बार c एक बार उनका addition एक बार आप लेंगे a plus b and दूसरी बार होगा c और दूसरी बार होगा उनका minus तो देखे ए प्लस b तो exit आया है तो a plus b और plus c a plus b और minus c तो कुछ इस प्रकार आपको factors निकालना है I hope idea is clear तो आपको यह भी ध्यान में रखना है completing square method आप यह formulas एक बार देख लीजिए यह formula खास करने है और practice कैसे करने है आपको तो practice कैसे करने है वो भी find last term जेखो practice आप यह start कर दो फिर हम next video में completing square method से उसके roots find करने के find last term how to find last term जैसे कि आपको दिया है x square plus 2x plus question mark so what would be here हम guessing कर लेते हैं कि यह एक PST है perfect square trinomial बनानी है तो यहाँ पे यहाँ पे last term क्या होगा what is first term x square what is last term 2x last term formula is middle term whole square divide 4 into first term what is middle term 2x square is whole square first term is x square what is 2x whole square that is 4x square divide 4x square 4x square 4x square cancel answer is 1 so your last term is 1 so your PST will be x square plus 2x plus 1 are you getting my point you can take for the negative one also you can find it x square minus 6x last term last term what is formula of last term middle term whole square 4 into first term what is middle term whole square minus 6x whole square 4 into first term is x square minus square always positive 36 whole square divide 4x square cancel 36 divide 4 that is 9 so your last term is 9 that means your PST is x square minus 6x x square minus 6x plus 9 clear तो आप ऐसे कुछ संब्स्जाओ करना स्टार्च करते नेक्स वीडियो उम्हें यह देखेंगे यह देखेंगे कि कैसे completing square की method है हम find करेंगे जो ax square plus BX प्लस है उनका रूट्ड तो आप जो अगले वीडियो है प्रिवेस वीडियो से उनका भी रिवीजन करते रहें और ये वीडियो भी लिखिए कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में हमको बताइए you can whatsapp us okay you can post your queries and we will solve it thank you so very much for watching this video stay connected with us stay healthy and have a nice day thank you very much